नमो नमः छात्राः, सभी को नमस्कार। आज हम आपकी कक्षा सप्तमी का जो सप्तमः अध्याय है, सातवां जो पाठ है, उसे हम आज पढ़ेंगे। सर्वप्रथम पाठ का नाम संकल्पः सिद्धिदायकः। संकल्प सिद्धि को देने वाला है। संकल्प का अर्थ होता है किसी भी कार्य या किसी भी लक्ष्य के लिए किया हुआ हमारा दृढ़ निश्चय जो है वो कहलाता है संकल्प। और सिद्धिदायक, सिद्धि अर्थात होता है सफलता और दायक अर्थात देने वाला। अर्थात यदि हम संकल्प कर लेते हैं, दृढ़ निश्चय कर लेते हैं किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, तो वो हमको सिद्धि या सफलता अवश्य ही दिलवाता है। बस दृढ़ निश्चय की आवश्यकता है। यही इस पाठ का जो है उद्देश्य है आपको समझाना। तो एक छोटी सी लघु कथा है, पौराणिक कथा है, उसके आधार पर यह पाठ हमें दिया गया है। आइए इसका अध्ययन करते हैं। ये कथा है पार्वती और शिव के बारे में। आप सभी जानते हैं शिव और पार्वती के बारे में। तो जो पार्वती है वो शिव से विवाह करने के लिए तपस्या करना चाहती है। इस संबंध में यह पाठ है। और उनको ऐसा करने के लिए जो नारद थे उन्होंने प्रेरणा दी थी कि तुम तपस्या करो जिससे शिव प्रसन्न होकर के तुमसे विवाह कर लेंगे। तो इस संदर्भ में पार्वती अपनी माता से जो कहती है, वहाँ से ये पाठ शुरू होता है। और ये जो पाठ है ये है एक नाटक के रूप में दिया गया है। अर्थात जो ब्रैकेट्स में या जो कोष्टक के बीच में जो चीज़ दी गई है वो सभी बताया गया है कि मंच पर ये चल रहा है और फिर एक एक जो पात्र है वो अपनी बात को कह रहा है। तो जिस प्रकार हमने पहले नाटक को पढ़ा था हास्य बाल कवि सम्मेलन में, उसी प्रकार हम इसे पढ़ेंगे। सबसे पहले जो मंच पर क्या दिखाई देता है, पार्वती शिवम पति रूपेण वांछत अवांछत। पार्वती जो थी वो शिव को पति के रूप में चाहती थी, यानी उनसे विवाह करना चाहती थी। और एतदर्थम यानी इसके लिए, इस कार्य के लिए, अर्थात जिससे वो शिव उनसे प्रसन्न होकर उनसे विवाह कर लें, इसके लिए सा तपस्याम कर्तुम ऐच्छत, और वो इसके लिए उसने तपस्या करने की इच्छा की, उसने इच्छा की कि वो तपस्या करे। सा स्वकीयम मनोरथम, सा यानी उस पार्वती ने, स्वकीयम यानी अपने, मनोरथम यानी अपनी इच्छा को, मात्रे यानी अपनी माता को न्यवेदयत, निवेदन किया। यानी उन्होंने अपनी माता को कहा पार्वती ने कि मैं शिव से विवाह करने के लिए तपस्या करना चाहती हूँ। तत् श्रुत्वा माता मेना चिंताकुला अभवत। अब जो उनकी माता थी उनका नाम था मेना, वो तत् श्रुत्वा इस बात को सुनकर, किस बात को सुनकर कि पार्वती तपस्या करना चाहती है, इस बात को सुनकर चिंताकुला अभवत, चिंता से व्याकुल हो गई, बहुत परेशान हो गई। उन्हें लगा कि ये पार्वती इतनी कोमल है, ये तपस्या कैसे करेगी। तो वो क्या बोलती हैं मेना, वत्से यानी बेटी, मनीषिता देवता गृहे एव सन्ति। कि बेटी मनीषिता देवता यानी जिस भी देवता की तुम इच्छा करो, जो जो भी तुम्हारी कामना को पूर्ण कर सके, जिसे तुम चाहो, वो गृहे एव सन्ति। वो सारे देवता कहाँ हैं? गृहे एव यानी घर में ही हैं। हम तो कैलाश पर्वत पर रहते हैं और यहाँ सारे देवता पहले ही हैं। और तपः कठिनम भवति, और ये तपस्या है वो वैसे भी कैसी होती है? कठिनम भवति, बहुत ज़्यादा कठिन होती है। तव शरीरम सुकोमलम वर्तते, तुम्हारा जो शरीर है वो कैसा है? सुकोमलम यानी बहुत कोमल है, तुमने कभी भी कोई भी कठिन कार्य नहीं किया है। अतः गृहे एव वस, अतः तुम घर में ही रहो। और अत्रैव यानी घर में ही, यहीं पर ही तवाभिलाषः, तव अभिलाषः अर्थात तुम्हारी इच्छा सफलः भविष्यति, पूरी हो जाएगी। अर्थात तुम यहीं रहकर यदि व्रत कर लो, किसी देवता की पूजा कर लो, तो तुम जो चाहती हो शिव को वो तुम्हें मिल जाएंगे, किंतु तुम तपस्या करने बाहर मत जाओ, ऐसा मीना ने कहा। अब पार्वती क्या बोलती है? अम्ब यानी माता, तादृशः अभिलाषः यानी उस प्रकार की अभिलाषा, अर्थात मेरी कोई छोटी मोटी अभिलाषा नहीं है, मैं साक्षात शिव को प्राप्त करना चाहती हूँ। तो तादृशः अभिलाषः, इस प्रकार की मेरी इच्छा जो है वो तपसा एव पूर्णः भविष्यति। तू यानी तो तपसा एव अर्थात तपस्या से ही पूर्णः भविष्यति पूरी होगी। अर्थात मेरी बहुत बड़ी एक कामना है जो छोटे मोटे पूजा पाठ से संपन्न नहीं होगी, ये तो तपस्या से ही पूर्ण होगी। अन्यथा तादृशम पतिम कथम प्राप्स्यामि, अन्यथा यानी इस तपस्या के बिना तादृशम पतिम उस प्रकार के पति को, उस प्रकार के शेष साक्षात शिव को मैं कथम प्राप्स्यामि, किस प्रकार मैं प्राप्त करूंगी। अतः अहम तप एव चरिष्यामि, मैं तपस्या ही करूंगी। इति मम संकल्पः, ऐसा मेरा दृढ़ निश्चय मैंने कर लिया है। ये मेरा संकल्प है कि मैं शिव से विवाह करने के लिए, उन्हें प्रसन्न करने के लिए तपस्या ही करूंगी। अब मैना जो है वो माता है, तो उनका परेशान होना, व्याकुल होना स्वाभाविक है। वो क्या बोलती हैं? पुत्री त्वमेव मे जीवनाभिलाषः, कि बेटी तुम ही मेरे जीवन की अभिलाषा हो, अर्थात मैं तुमको देखकर ही तो जीती हूँ, तुम्हें यदि कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, तुम ही मेरे जीवन की अभिलाषा हो। अब पार्वती बोलती है सत्यम यानी बिल्कुल सच कह रही हो माता, परम लेकिन मम मनः, मेरा मन जो है वो लक्ष्यम प्राप्तुम आकुलितम वर्तते, मेरा जो मन है वो मेरे लक्ष्य को, मेरे उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए बड़ा आकुल व्याकुल हो रहा है। अर्थात मैं शिव को प्रसन्न करने के लिए तपस्या तो करने जाऊंगी और सिद्धिम प्राप्य, और जब मुझे सफलता मिल जाएगी, उसके बाद पुनः तवैव शरणम आगमिष्यामि, मैं पुनः तुम्हारी ही शरण में वापस आ जाऊँगी, यानी पुनः तुम्हारे पास वापस आ जाऊँगी, तब तक ही तुमको मुझसे दूर रहना पड़ेगा जब तक कि मुझे अपनी तपस्या में सफलता नहीं मिल जाती। और अद्यैव विजया साकम, अब पार्वती निश्चय कर चुकी है तो क्या बोलती है, अद्यैव यानी आज ही, विजया साकम जो मेरी सखी विजया है उसके साथ, साकम यानी साथ में, गौरी शिखरम गच्छामि, गौरी शिखर नाम का जो स्थान है वहाँ मैं तपस्या के लिए जा रही हूँ। तो पार्वती जो है वो अपनी माता को ऐसा कह करके तपस्या के लिए ततः पार्वती निष्क्रामती, वो मंच जो है वहाँ से पार्वती चली जाती है। अब दिखाया जा रहा है मंच पर कि पार्वती मनसा वचसा कर्मणा च तपः एव तपति, यानी मन, मन वाणी और कर्म से पार्वती तपस्या ही करती रहती थी। और कदाचित रात्रौ स्थंडिले, कभी कभी तो रात को वो शिला पर, पत्थर पर ही सो जाती थी। और कदाचित शिलायाम स्वपिति स्म, कभी किसी शिला के ऊपर सो जाती थी, कभी स्थंडिले अर्थात पृथ्वी पर ही अथवा किसी चट्टान पर, शिला पर सो जाती थी। इसी प्रकार कठिन तपस्या को वो करती थी। और एकदा विजया अवदत, अब जब पार्वती तपस्या को लगातार कर रही है तो एक दिन विजया उससे क्या बोलती है, सखी तपः प्रभावात हिंस्र पशुओं अपि तव सखायः जाता। कि पार्वती देखो, जो तुम्हारी तपस्या है उसका इतना प्रभाव है कि हिंस्र पशुओं अपि, जो हिंसक जानवर है जंगल के, वो भी तव सखायः जाता, तुम्हारे दोस्त बन गए हैं, वो भी तुमसे मित्रतापूर्ण व्यवहार करते हैं। और पंचाग्नि व्रतम अपि त्वम अतपः, तुमने पंचाग्नि व्रत को भी तप लिया है, यानी पूर्ण कर लिया है। पंचाग्नि व्रत का अर्थ होता है कि चारों ओर अग्नि को जला लिया जाए और ऊपर से सूर्य का जो प्रकाश है, सूर्य की जो गर्मी है, जो उष्णता है वो आ रही हो, इस प्रकार के गर्म वातावरण में जो तपस्या होती है उसे बोलते हैं पंचाग्नि व्रत, यानी पांच अग्नियों के बीच में किए जाना वाला व्रत, उसको भी तुमने कर लिया। और पुनरपि तव अभिलाषः न पूर्णः अभवत्, लेकिन आज भी तुम्हारी जो इच्छा है शिव को प्रसन्न करने की वो पूर्ण नहीं हुई है, शिव आज भी प्रसन्न होकर तुम्हारे सामने नहीं आए हैं। अब पार्वती क्या बोलती है, अयि विजये, अरे विजया, किम न जानासि, क्या तुम नहीं जानती हो, मनस्वी कदापि धैर्यम न परित्यजति, कि जो मनस्वी व्यक्ति है, जो स्वाभिमानी व्यक्ति है, जो दृढ़ संकल्पी व्यक्ति है, वो कभी भी धीरज को, धैर्य को ना परित्यजति यानी नहीं छोड़ता है। और अपि च मनोरथानाम अगति ही नास्ति, लेकिन फिर भी मनोरथनाम यानी मन में जो भी इच्छाएँ आती हैं उनकी अगति ही नास्ति, उनकी कोई अगति नहीं है, अर्थात तुम्हारे मन में यदि भाव आ रहा है तो उसको तुम नहीं रोक सकती, क्योंकि उनकी हमारे मनोभावों की गति तो कहीं तक भी हो सकती है। अब विजया बोलती है, त्वम वेदम अधीतवती, तुमने वेदों को पढ़ लिया पार्वती, यज्ञम संपादितवती, तुमने यज्ञ को भी कर लिया, और तपः कारणात् जगति तव प्रसिद्धि, ही तुमने इतनी कठोर तपस्या की है कि जगत यानी संसार में तव प्रसिद्धि, तुम्हारी प्रसिद्धि भी हो गई है। और अपर्णा इति नामना अपि त्वम प्रथिता, अपर्णा इति नामना यानी इस नाम से भी त्वम प्रथिता, तुम प्रसिद्ध हो गई हो। अपर्णा नाम पार्वती का क्यों पड़ा? क्योंकि वो व्यक्ति जो कुछ भी ना ना खाए, बिना खाए पिए व्रत करे, तप करे, अर्थात पर्ण, अर्थात पत्ते को भी जो ना खाए उसे बोलेंगे अपर्ण। अतः कुछ बिना खाए पिए व्रत करने के कारण, तप करने के कारण पार्वती का नाम क्या हुआ? अपर्णा। तो इस नाम से भी तुम प्रसिद्ध हो गई हो। पुनरपि तपसः फलम नैव दृश्यते, किंतु पुनरपि यानी फिर भी तपसः फलम, तपस्या का फल नैव दृश्यते, दिखाई नहीं दे रहा है। नैव यानी नहीं, दृश्यते यानी दिखाई दे रहा है, यानी शिव अभी भी प्रसन्न नहीं हुए, तुमने इतना कुछ कर लिया। अब पार्वती बोलती है, अई आतुर हृदय, अरे परेशान मन वाली, अरे चिंता करने वाली, कथम चिंतिता, तुम बेकार में ही चिंता क्यों कर रही हो। अब पार्वती जब बोल ही रही है, उसी बीच में नेपथ्य में यानी मंच के पीछे से आवाज़ आती है, अई भो, अरे ओ, अहम आश्रम वटुहु, मैं आश्रम का ब्रह्मचारी हूँ, जलम वांछामि, मैं जल की इच्छा करता हूँ, यानी मैं आश्रम में कहीं पढ़ने वाला, अध्ययन करने वाला ब्रह्मचारी शिष्य हूँ किसी का, तो मुझे जलम वांछामि, मैं जल की इच्छा करता हूँ। उस समय जो आश्रम में रहने वाले ब्रह्मचारी थे उनका बड़ा सम्मान था, तो क्योंकि वो भी कठोर तप करते थे। तो पार्वती ने जब सुना कि कोई ब्रह्मचारी द्वार पर आया है तो स सब्रह्मम, तो वो बड़ी घबरा गई कि अब ना जल्दी से उसका स्वागत करना पड़ेगा। तो वो क्या बोलती है, विजये पश्य कोपी वटु आगतोस्ति, कि विजया देखो कोई ब्रह्मचारी, कोई वटु यहाँ पर आया है। विजया झटिति आगच्छत, अब विजया थी वो फटाफट चली गई वहाँ पे जल्दी से, और सहसैव यानी अचानक से मंच पर वटु रूपधारी शिव तत्र प्राविशत, यानी ब्रह्मचारी का वेश धारण करने वाले शिव ने मंच पर प्रवेश किया। सामने वो आ गए हैं, जहाँ पर मंच पर अब शिव है, पार्वती है और विजया है। जो शिव है वो साक्षात रूप में नहीं है, उन्होंने किसका वेश धारण किया है? वटु का, यानी ब्रह्मचारी के रूप में उनकी परीक्षा लेने साक्षात कौन आए हैं? शिव आए हैं। तो वो मंच पर आ गए हैं। विजया कहती है, वटो स्वागतम ते, यानी वटु तुम्हारा स्वागत है। उपविशतु भवान, आप बैठिए। और फिर परिचय देती है विजया, इयम में सखी पार्वती, ये मेरी मित्र मेरी सखी पार्वती है। और शिवम प्राप्तुम अत्र तपः करोति, और ये यहाँ गौरी शिखर पर शिव को प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रही है। अब वटु बोलता है, हे तपस्विनी, अरे तपस्विनी पार्वती, किमर्थम तव तपसी शिवाय? वटु बड़ा आश्चर्यचकित होकर बोलता है कि तुम तप कर रही हो शिवाय यानी शिव के लिए? किमर्थम तप तपति, क्यों तपस्या कर रही हो शिवाय यानी शिव के लिए? पार्वती पुनः तूष्णीम तिष्ठति। पार्वती इसका कुछ उत्तर नहीं देती, तूष्णीम तिष्ठति यानी चुपचाप रहती है। विजया बोलती है आकुली भू यानी विजया बड़ी चिंतित होकर के बोलती है आम यानी हाँ, तस्मै एव तपः तपति, तस्मै एव यानी उसके लिए ही, यानी उस शिव के लिए ही तपस्या ये कर रही है। पार्वती कुछ उत्तर नहीं देती, लेकिन विजया वटु को बता देती है। अब वटु रूपधारी शिव सहसैव उच्चै उपहसति। अब जो वटु का रूप धारण करके शिव आए हैं वो सहसैव यानी अचानक ही जोर से, उच्च यानी जोर से, उपहसति उपहास करते हैं, हंसते हैं जोर से। अब वटु क्या हंसते हुए बोलते हैं, अई पार्वती, अरे पार्वती, सत्यमेव तुम शिवम पतिम इच्छसि, क्या वास्तव में तुम शिव को पति के रूप में चाहती हो? उपहसन यानी हंसते हंसते क्या कहता है, अब वो शिव की बुराई करता है। नामना शिव यानी नाम से शिव है, अन्यथा अशिव यानी अन्यथा तो बिल्कुल उल्टा ही है। शिव का अर्थ होता है कल्याणकारी, जो आपको लाभ दे, और अशिव का यानी अकल्याणकारी, यानी नाम उसका शिव है लेकिन वास्तव में वो अशिव है। शमशाने वसति, शमशान में तो वो रहता है। लोग कहाँ रहते हैं? अच्छे अच्छे घरों में, और शिव जो है बिल्कुल उल्टा ही है क्योंकि शमशान में रहता है। और यस्य त्रीणि नेत्राणि, सबके दो नेत्र होते हैं, शिव के कितने हैं? त्रीणि यानी तीन तो नेत्र हैं। लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं और शिव का वसनम व्याघ्र चर्म, कपड़े क्या हैं? बाघ की चर्म यानी खाल, वो बाघ की खाल को पहनता है। और जो अपने शरीर पर लोग अच्छे अच्छे अंगराग लगाते हैं, क्रीम वगैरह लगाते हैं, और शिव का अंगराग क्या है? चिता भस्म, यानी जो मृत व्यक्ति होता है उसकी चिता की भस्म को शिव अपने शरीर पर लगाते हैं। और परिजनाश्च भूतगणा, लोगों के रिश्तेदार बड़े अच्छे अच्छे होते हैं, और शिव के परिजन रिश्तेदार कौन है? भूतगणा यानी भूत राक्षस वगैरह उनके परिवार में हैं। अब जिसमें इतनी ज़्यादा विसंगतियाँ हों, जो इतना ज़्यादा गलत हो, किम तमेव पतिम शिवम पतिम इच्छसि, क्या ऐसे शिव को पति चाहती हो जिसके ना तो अच्छे रिश्तेदार हैं, ना ही कोई शरीर पर अच्छी वस्तु लगाता है वो, और जिसके तीन नेत्र हैं, जो बाघ की खाल पहनता है, जो बिल्कुल अशिव है, इस प्रकार के शिव को तुम पति के रूप में चाहती हो और उनके लिए तपस्या कर रही हो, ये बोलता है वटु रूपधारी शिव। आप पार्वती को क्या गुस्सा आ जाता है, क्रुद्धा सती यानी नाराज होते हुए बोलती है, अरे वाचाल, अरे बहुत बोलने वाले, अप्सर यानी यहाँ से चले जा। ब्रह्मचारी को बोलती है वटु को कि तुम यहाँ से चले जाओ। जगति न कोपि शिवस्य यथार्थ स्वरूपम जानाति, जगत यानी संसार में, कोपि यानी कोई भी, शिवस्य यथार्थ स्वरूपम जानाति यानी तुम्हें दिखाई दे रहा है कि वो चिता भस्म को लगाते हैं और परिजन उनके भूतगण हैं, तो इस प्रकार की जो तुम सोच रहे हो वो ऐसा इसलिए सोच रहे हो क्योंकि शिवस्य यथार्थम स्वरूपम ना जानाति, तुम शिव के यथार्थ स्वरूप को नहीं जानते हो। तुम क्या जगति को अपि यानी संसार में कोई भी शिव के यथार्थ स्वरूप को, असली स्वरूप को नहीं जानता है। और यथा त्वमसि तथैव वदसि, और एक तो तुम जानते नहीं हो, और जैसे तुम हो, यथा त्वमसि, जैसे तुम खुद हो, तथैव वदसि, वैसा ही उनको बोल रहे हो। विजयाम प्रति, अब वो विजया को बोलती है पार्वती, सखी चल, यानी सहेली यहाँ से चलो। यह निंदाम करोति सह तो पाप भाग भवति, यह शृणोति सो अपि पाप भाग भवति। क्यों चलो यहाँ से? क्योंकि जो श्रेष्ठ व्यक्ति की बुराई करता है, निंदा करता है, उसको तो पाप लगता ही है, किंतु यह शृणोति, जो सुनता है, सोपि पाप भाग भवति, यानी किसी अच्छे व्यक्ति की बुराई यदि हमारे सामने कोई करे तो करने वाला तो पापी होता ही है। यदि हम सुनेंगे शांति से, उसकी हाँ में हाँ मिलाएंगे तो हम भी पापी होंगे। तो पार्वती द्रुत गत्या निष्क्रामती, पार्वती जल्दी से वहाँ से निकलती है। लेकिन तदैव, तब ही, पृष्ठतः यानी पीछे से, वटोह रूपम परित्यज्य, वटु के रूप को छोड़ करके, शिव तस्या हस्तम गृह्णाति, शिव ने उनका हाथ पकड़ लिया। शिव जो है अब असली स्वरूप में आ गए क्योंकि वो परीक्षा ले चुके हैं और वो उनके हाथ को पकड़ लेते हैं। पार्वती लज्जया कंपति, अब पार्वती को लज्जा से बड़ा कंपन होता है, बड़ी शर्म आती है कि मैं अभी जिनकी बुराई कर रही थी, जिन्हें कितना उल्टा सीधा बोल रही थी, वो कौन निकले? साक्षात शिव निकले, जिनके लिए मैं तपस्या कर रही हूँ। अब शिव बोलते हैं, पार्वती प्रीतोस्मि तव संकल्पेन, कि पार्वती प्रीतोस्मि, मैं प्रसन्न हो गया हूँ। किससे? तव संकल्पेन, तुम्हारे संकल्प से। तुमने जो संकल्प लिया, दृढ़ निश्चय किया और दृढ़ निश्चय पर टिककर तुमने तपस्या की, उससे मैं प्रीतोस्मि यानी प्रसन्न हो गया हूँ। और तुम किसी के डिगाने से नहीं डिगी, मैंने तुम्हें कितनी बुराई की लेकिन तुमने उन बातों को भी नहीं माना, तो तुम्हारा संकल्प सच था, इससे मैं प्रसन्न हो गया हूँ। और अद्य प्रभृति अहम तव तपोभिकृत दासोस्मि, और अद्य प्रभृति यानी आज के बाद, आज से, अहम यानी मैं, तव यानी तुम्हारे, तपोभि यानी तपस्याओं के द्वारा, कृतदासोस्मि खरीदा हुआ सेवक हूँ। अर्थात तुमने मुझे अपनी तपस्या रूपी धन से खरीद लिया है और आज से मैं तुम्हारा सेवक बन गया हूँ। तो पार्वती की तपस्या से प्रसन्न होकर के शिव साक्षात वहाँ प्रकट हो जाते हैं और पार्वती को वरदान देते हैं, जो उनकी इच्छा थी उनसे विवाह करना। इस प्रकार शिव पार्वती का विवाह होता है। और अभी ये मंच पर विनत आनना पार्वती विहसती, पार्वती जो है वो मुख को नीचे किए हुए प्रसन्न होकर के हंसती है। उनको लज्जा का भी अनुभव होता है और वो हंसती हैं। इस प्रकार हमने इस पाठ में जो संकल्प है उसकी शक्ति को देखा कि जो संकल्प है उसमें बहुत शक्ति है और यदि हम दृढ़ निश्चय करें और उस पर टिके रहें तो हम कठिन से कठिन जो लक्ष्य है उसको सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।